नमस्कार दोस्तों, welcome to study with smartness. आशा करता हूं कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, अतिथि शिक्षक लगातार कार्यमुक्त किए जा रहे हैं। ऐसे आदेश जारी किए गए थे कि जो कार्यमुक्ति का आदेश है उसको आगामी आदेश तक स्थगित कर दिया गया था, लेकिन दोस्तों फिर भी आप देखेंगे कि लगातार अतिथि शिक्षक बेरोजगार हो रहे हैं। इसके बारे में आज की अपडेट क्या है दोस्तों, चलिए देखते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नया है तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, अतिथि शिक्षकों को बढ़ी वेतन का झुंझुना के बाद स्कूल में पढ़ाने से कर दिया मुक्त। स्थायी शिक्षक आने पर अतिथि शिक्षकों को किया जा रहा है बाहर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ऐलान किया कि अतिथि शिक्षकों का मानदेय बढ़ा दिया गया है। बढ़े हुए वेतन पाकर अतिथि खुश भी हुए, लेकिन ऐन चुनाव के बीच में अतिथि शिक्षकों का स्कूल से कार्यमुक्त किया जा रहा है, क्योंकि अतिथि शिक्षकों के लिए भले ही बढ़ा हुआ मानदेय दिया जाने लगा हो, लेकिन स्थायी शिक्षक की नियुक्ति पर उनको कार्यमुक्त न करने की शर्त नहीं मानी गई है, जिससे वर्तमान में सभी स्कूलों में स्थायी शिक्षक भेजे जा रहे हैं और अतिथि शिक्षक बाहर किए जा रहे हैं। मध्य प्रदेश शिक्षा विभाग के स्कूलों में शिक्षकों की कमी के चलते लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा अतिथि शिक्षक नियुक्ति के आदेश अनुसार स्कूल में अतिथि शिक्षक नियुक्त किए गए थे, लेकिन अभी हाल ही में नई भर्ती व पदोन्नति से कई विद्यालयों में नियमित शिक्षक के आने से प्रधान अध्यापक एवं प्राचार्यों द्वारा जिला शिक्षा अधिकारी दमोह के आदेश का हवाला देकर अतिथि शिक्षकों को सेवा से पृथक कर दिया जा रहा है। अतिथि शिक्षक संघ के प्रदेश सह संयोजक पवन प्यासी द्वारा जानकारी दी गई कि लोक शिक्षण संचालनालय भोपाल द्वारा पत्र क्रमांक दो सौ चौरासी भोपाल दिनांक तीन अक्टूबर को पत्र जारी कर नियमित शिक्षक के आने पर अतिथि शिक्षकों को कार्यमुक्त करने हेतु पत्र जारी किया गया था, जिस पर मुख्यमंत्री ने नाराजगी व्यक्त कर अतिथि शिक्षकों को सत्र के बीच में ना निकाले जाने हेतु निर्देश दिए थे, जिस पर लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा दूसरे ही दिन यानी चार अक्टूबर को पत्र क्रमांक दो सौ छियासी जारी कर आगामी आदेश तक अतिथि शिक्षकों की कार्यमुक्ति पर रोक लगा दी गई थी। लेकिन दमोह शिक्षा अधिकारी जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा सत्रह अक्टूबर को आदेश जारी किया गया था, जिसमें लिखा है कि अतिथि शिक्षकों को भौतिक रूप से तो हटा दिया जाएगा, Gfms पोर्टल से नाम न हटाया जाए। भ्रम की स्थिति के कारण कई संस्था प्रमुख द्वारा अतिथि शिक्षकों को हटाने की कार्रवाई लगातार की जा रही है, जिससे कई अतिथि शिक्षक मानसिक व आर्थिक रूप से परेशान हो रहे हैं। पवन प्यासी द्वारा बताया गया कि इस संबंध में गुरुवार को जिला शिक्षा अधिकारी महोदय को आदेश में संशोधन आवेदन दिया गया था। आज दिनांक तक संशोधन नहीं किया गया है। यदि आदेश में संशोधन नहीं किया जाता तब अतिथि शिक्षकों की पीड़ा को जिला कलेक्टर, लोक शिक्षण संचालनालय भोपाल, चुनाव आयोग, मानवाधिकार आयोग के समक्ष निराकरण हेतु निवेदन करेंगे। कार्यमुक्त करने की मांग नहीं मानी। अतिथि शिक्षकों ने आंदोलन कर मानदेय बढ़ाने व पूर्व सत्र कार्यमुक्त न किए जाने की मांग की थी, लेकिन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने उनकी यह मांग नहीं मानी। सीधी भर्ती से शिक्षकों की स्थायी पोस्टिंग की जा रही है, जिससे यहां स्थायी शिक्षक पहुंच रहे हैं और वहां पर तैनात अतिथि शिक्षकों को स्कूल से कार्यमुक्त किया जा रहा है। पोर्टल से ना किया जाए कार्यमुक्त। D O D O S K Nema का कहना है कि नियम है कि स्थायी शिक्षक के आने पर अतिथि शिक्षक को स्कूल से कार्यमुक्त किया जाएगा। जो आदेश आया है उसमें स्पष्ट कहा गया है कि अतिथि शिक्षकों को स्कूल से कार्यमुक्त किया जाए, लेकिन पोर्टल से कार्यमुक्त ना किए जाने का आदेश है। इसलिए जिले में जितने भी संकुल प्रचार द्वारा स्कूल से अतिथि शिक्षक कार्यमुक्त किए गए हैं उनके नाम पोर्टल पर प्रदर्शित हो रहे हैं, वहां पर उन्हें कार्यमुक्त नहीं किया गया है। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि जो आदेश निरस्त कर दिया गया था उसके बावजूद अभी जो आपकी भ्रम की स्थिति बनी गई बनी हुई है, जिसकी वजह से बहुत से संस्था स्कूलों में जो कार्य कर रहे अतिथि शिक्षक हैं उनको जो है बाहर किया जा रहा है। और इसके लिए दोस्तों कोई स्पष्ट निर्देश अभी भी जारी नहीं किया गया जिला शिक्षा अधिकारी दमोह के द्वारा, क्योंकि दोस्तों जो आपका डी पी आई के द्वारा आपका जो आदेश जारी किया गया था उसको आगामी आदेश तक निरस्त कर दिया गया था, लेकिन अभी जिला शिक्षा अधिकारी का जो आदेश जारी किया गया है उसको निरस्त नहीं किया गया है। तो दोस्तों और भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए बने चैनल में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।